तो गाइस हम देख रहे थे कि जो रिपर टैंक है वो वाटर वेज की डिफरेंट जो प्रापर्टीज हैं उनको स्टडी करने के लिए जो रिए यूज किया जाता है तो जब हम वाटर वेज को रिपर टैंक की मदद से प्रोडियूस करते हैं तो अगर हम उसकी डिफलेक्शन प्रापर्टीज को स्टडी करने जाते हैं تو हम देखते हैं कि जब वाटर वेज को रही होती है तो वाटर वेज रिफेर टेपल की कि सफेस के साथ जाकर टकराती है तो कुछ वेव जैती होती हैं जो उस सर्फेस के साथ टकराने के बाद दोबारा वापस से उसी मीडियम में वापस आ रही होती है तो वाटर वेव्ज की इस प्रापरिटी को हम कहते हैं कि ये क्या है रिफलेक्शन या नहीं एक वेव एक मीडियम से जाते हुए एक सर्फेस के उपर दुसरे मीडियम की टकराई है फिर टकराने के बाद दोबार वसी मीडियम में वापस आ रही हैं मुड़के तो वाटर वेव्ज की ऐसे प्रापरिटी को हम नहां देते हैं रिफलेक्शन का और इसे डिफाइन करते हैं कि ये एक ऐसा फिनामिना होता है जिसमें जो वेव्ज है वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाते हुए दूसरे मीडियम की सर्फेज से सट्राइब करती हैं तकराती हैं और उसके बाद दुबारा से काम बैक आ जाती हैं उसी फस्ट मीडियम में तो बेजिकी इस प्रापरिटी को हम नाम देते हैं रिफलेक्शन का अचा तो रिफलेक्शन के लिए करडिशन होती है कि जब भी करती से से सुटे का सउती है तो जो एंगल आफ इंसीडें से और बरेक्शन को बज learning, इंसीडेंस ह reflection बहुता तो जो एंजर और रिफलेक्ट्रीक्शन कटमन वह होगा। जो अगे लिए और पशलेक्षन होंगे अज़घ के हैं किसी और ब्रडियम के सास्व थी और नाब रिफ्लेक्शन भी 45 degree होगा या नहीँ है कि उसका है ज़्सक्राइब ऐसा होगा तो वेव जिन्हें हो रिफ्लेक्ड बैग रूने होगा उसके बाद हमारे पास लेट्सवन प्रॉपर्टी है कि रिफ्रेक्शन रिफ्रेक्शन क्या होती है कि जब एक वेव एक मीडियम से जाते होगे दूसरे मीडियम में ट्रावल करती है तो क्या होता है कि वो अपना असल रस्ते से हट जाती है मूड जाती है यानि यह हमारे पास बेब वाँट पेन जा रही थी यह इस आप से टकरा रही है लेकी अब इसे जाने जानगें की पन्णी तो यटनगें तो वाँपन वेब की अइसी प्रपरिटी को ळेते हैं है दो दिफ्रेंट मीटियम में त्राइब कर दो तो दिफ्रेंट मीटियम में वो पाटर और आप देखें को हमारे पास मीटियम के रहे हैं तो वीडियम के चेंज होने की वजा से जो वेव की सबीड है वो डिस्टर्ब होती है चेंज हो जाती है अब अगर हम देखें हमारे पास जो वाटर वेज होती है तो जैसे जैसे हमारे पास वाटर शलो होगा तो हमारे पास wave कीipped कम होगी, क्योंकि उसकी wavelength क्या होगी? कम होगी. वेलेंद कम होगी, तो हमारे पार मूला होता है यहां से भी हम प्रोपोर्शनल पएग सेहे हैं, यानि लैम्डास अगा है शलो वाटर में, तो उसकी ग्या होगी काम होगी, इसी तरह जैसे जैसे हम वाटर में इप चाल देभ जाते हैं, जैसे जैसे यहां, पानी घारा होता तो वेवलेंथ बढ़ना शुरू हो जाती है तो इसी वज़ा से उसकी सब्खीध क्या हो जाती है ? ज्यारा से दियाता मेधाती। तो अब यहां वी देदे यह बाटर Swarm की सब्खीड और एर एर में में सब्खीड की सब्खीड और हो गी तो फिन के ऐसी प्रापरिटी को हम reflection पर हम्हुर्छ करते हैं आप तो इसमे अगर हम देखें, यह हम पर उब शोन नकार एक और अध्यक्रेग्ह meio और यहुड को थासी यह तो प्लेखोस हम आपने तो मोरुट। यानि शलो वाटर में हमारे पास सपीर्ड क्या होगी काम होगी यहां पर हमारे पास सपीर्ड क्या होगी अब यहां से वाटर डीप होना शुरू होगी यहां यहां शलो वाटर एक अलर्ड मीटियम है और टीप वाटर एक अगर बीड है तो यहां पे वेवलेंग से बढ़ना शुरू हो गई, इसकी सपीर्ड इंक्रीज हो गई, आप इस सपीर्ड के डिफरेंस की वज़ा से, मीटियम के चेंज होने की वज़ा से, यह जो वाटर बेज हैं, आप चाहिए दूना कैसे ही जाती, स यह उपने असर वास्ते से पेंट होना शुरू हो जाती ही वी तो वेवस के इस प्रापर्टी को हजबना हो देते हैं तर्फ्रैक्शन का मैं और टॉपिक है, वो डायर्चन से रिरेटेट है, अब डायर्चन क्या है? डायर्चन यह की ऐसी प्रापर्टी होती है इसमें वे इस यह पैट बोना शुरू हो जाती देखें, यह बेव से स्ट्रेट जा रही दी इस सोड से, लगड़ियां में हमने एक आप्स्टिकल गड़ी एक लगड़ी का हुनारा रहती है, अब उस लगड़ी के बुनार में थोड़ा सा होल कर दिया हमने, अब आगे हम अगर अगर अ इस तरह के पैटर्न में शुरू हो जाएंगे, यह बेव जो थी वो थी तो सट्रेट ही, सट्रेट ही तैकना तो उसके पास रस्ता ही नहीं था, पुरा ट्रेवल गड़ी का सट्रेट, तो जो रस्ता उसे मिला है यहां से, वो इस आप्स्टिकल के अराउंड में पैंड़ो पैंड़ी सीरीज होती है, ठीक है, उसके पास अब डाइज्रेक्शन जो है, कब जियाता होगी, कब कम होगी, यह डिपेंटिक करता है हमारे पास जो आपस टेकर है, उसकी एज़ेज के ओपर, अगर एज़ेज होंगे प्लेंग, तो जो हमें डाइए्रच्छन पैटर्रन है, वो कम मिलेगा, कम अबसल होगा, अगर हमारे पास एज़ेज होंगे शार, तो हमारे पास जो डाइेज्रुक्शन का रेट हे, बहुत रहादा उनकर है। जैसे यह तेके हैंए, यहां पर अपास गेज़े जो आखेज हैं, यहां से हम देख सकते कि हमें जो इनके तर्वियां में इसके मुकाबरे में ज्यादा रेट है यहां पे हमें डाफ्रेक्शन पैट्रन ज्यादा मिलेगा अब डाफ्रेक्शन के लिए एक करडिशन होती है कि यह जो दो स्लेट्स हमने रखी है इन स्लेट्स के दर्म्यान जो डिस्टेंस है ठीक है यह इक अप्रिवली इकॉल होना चाहिए जो वेव दो उसमें से ट्रैवल कर दे हैं उनकी वेवलेंट के अगर तो यह स्लेट्स के दर्म्यान डिफ्रेंस टिस्टेंस और जो वेव लेंथ है वाटर की वह गो यह उसमेंदी एकॉल है करने के लिए ज्यादा से ज्यादा रस्ता मिला है तो भाइद यह हमारा फास्ट ट्रैक्टर से रिलेटेट कुछ टॉपिक्स से इनको हमने इस प्रड़ी किया है तो आई होब कि आपको वही लेक्टर से जो है मदद मिली होगी हैं पाउट हुई होगी if you have any worries and question about this chapter and these topics you can ask thank you